आज की वीडियो में जो अपडेट आप सभी को मैं देने वाला हूं वो हमीरपुर बोर्ड की पुरानी भर्तियों से जुड़ा हुआ है, जो काफ़ी ज़रूरी है, जिससे आपको पता लग जाएगा कि जो हमीरपुर बोर्ड में पुरानी भर्तियां हुई है उनके रिजल्ट आने में अभी और कितना समय लगेगा और किन किन पोस्ट कोड का रिजल्ट जल्दी आएगा और ऐसे पोस्ट कोड जिनमें डॉक्यूमेंटेशन ही शेष रही है उनका क्या होगा। हर एक सवाल का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं, जैसे कि आप सभी जानते हो हमीरपुर बोर्ड के भंग होने के बाद लगभग बयालीस पोस्ट कोड यहाँ पर फंस चुके हैं, जिनमें कुछ एक कार्य रहे हैं या फिर कुछ एक भर्तियाँ ऐसी हैं जिनमें सिर्फ फाइनल रिजल्ट निकलना शेष है। तो जिन पोस्ट कोड में फाइनल रिजल्ट निकलना शेष है, बाकी सारी प्रक्रिया कंप्लीट हो चुकी है और जो बिजनेस टीम के जांच के दायरे से बाहर है, मतलब जिसमें पेपर लीक नहीं हुआ है, फिलहाल Hpssc के द्वारा वो रिजल्ट डिक्लेयर किए जाएंगे जिनमें सिर्फ फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर करना शेष रह चुका है। फिलहाल वही रिजल्ट यहाँ पर निकाले जाएंगे। अब उन भर्तियों का क्या होगा जिनमें सिर्फ डॉक्यूमेंटेशन शेष है। अब देखिए, जिनमें डॉक्यूमेंटेशन शेष है उसके लिए भी यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ रही है, वो ये है कि देखिए जिसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बाकी है उसके लिए एक अलग प्रक्रिया फाइनल की जा रही है। सबसे बड़ी वजह इसकी ये बताई गई है कि लोक सेवा आयोग में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम नहीं होता है, जिस वजह से कुछ एक चीज़ों में यहाँ पर फैसले लिए जाएंगे और किस प्रकार से डॉक्यूमेंटेशन की जाएगी, इन सब चीज़ों के ऊपर भी यहाँ पर फैसले लिए जाएंगे। फिलहाल ये फाइनल होना है, उसके बाद ही उन पोस्ट कोड का जिनमें सिर्फ डॉक्यूमेंटेशन शेष है उसके ऊपर कार्यवाही आगे की जाएगी। तो फिलहाल यहाँ पर जो Hpssc के द्वारा रिजल्ट निकाला जाएगा, जो डेटा सेंड किया जा रहा है उन भर्तियों का किया जा रहा है जिसमें एक तो पेपर लीक से जुड़े कोई भी मामले नहीं है और जिनका सिर्फ फाइनल रिजल्ट निकलना शेष है। तो आप सभी अब अनुमान लगा सकते हो जिस जिस पोस्ट कोड का आप फाइनल रिजल्ट का वेट कर रहे थे कि कौन से ऐसे पोस्ट कोड हैं जिनमें डॉक्यूमेंटेशन भी हो चुकी है, जो पेपर लीक से भी जुड़े नहीं है, तो उनका रिजल्ट काफ़ी जल्द आपको देखने को मिलेगा। बाकी ऐसी भर्तियां जिनमें पेपर लीक के मामले चल रहे हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल आठ सौ सत्रह को ही ले लो, इसमें सारी प्रक्रिया कंप्लीट हो चुकी है, डॉक्यूमेंटेशन भी हो चुकी है। तो जब क्लोजर रिपोर्ट यहाँ पर सौंपी जाएगी बिजनेस टीम के द्वारा, तो यहाँ पर रिजल्ट डिक्लेयर किया जा सकता है Hpssc के द्वारा। तो जो भी अपडेट रहेगा वो आपको बता दिया जाएगा। बाकी जो ये पूछ रहे थे कि कब रिजल्ट आएगा, तो देखिए रिजल्ट आने में काफ़ी समय लगेगा, समय इसमें लगने वाला है। बाकी जो पोस्ट कोड बिजनेस टीम की जांच में चल रही है, जिनमें पेपर लीक है, उनमें थोड़ा और ज़्यादा समय आपको देखने को मिलेगा। तो बेहतर यही होगा कि इन रिजल्ट के साथ साथ इनका वेट तो आप करो ही, लेकिन साथ ही साथ कुछ नए एग्जाम की तैयारी भी आप करो। बाकी जब भी कोई ऑफिशियली अपडेट आता रहेगा आपको हम वीडियो के माध्यम से अपडेट कर देंगे। तो चैनल के साथ आपने जुड़े रहना है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ।